दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता, लास को समसान में रखकर अपने लोग ही पूछते हैं और कितना वक्त लगेगा, पूरे समुद्र का पानी भी एक जहाज को कभी नहीं डुबा सकता, जब तक पानी को जहाज अंदर ना आने दे, इसी तरह दुनिया का कोई भी नकारात्मत विचाब आपको नीचे नहीं गिरा सकता, जब तक आप उसे अपने अंदर आने की अनुमदी ना दे, जहार का भी अपना हिसाब है, मरने के लिए थोड़ा सा पीना पड़ता है, और जिंदगी जीने के लिए बहुत सारा पीना पड़ता है, जहां चार लोगों में बैठ कर, आप मजे ले लेकर किसी और की गुड़ाई करते हैं, यकीन मानिये, आपके वहां से जाते ही, आपकी भी गुड़ाई सुरू हो जाती है, स्वायंग पर वरोसा करो, यह आपकी ताकत बन जाएगा, लेकिन दूसरों पर वरोसा करोगे, तो यह आपकी कमजोड़ी बन जाएगा, अगर आप सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जरना सीखो हमें दूसरों के बाड़े में उतना ही बोलना चाहिए जितना की हम खुद अपने बाड़े में सुन सकते हैं हमारी जुवान का वजन बहुत कम होता है, लेकिन इसे बहुत कम लोग ही संबाल पाते हैं अगर आज आप कमाई से ज्यादा मेहनत करते हो, तो बहुत जब मेहनत से ज्यादा कमाई करोगे खुद को अपनी नजरों से गिराना छोड़ दो, जब लोग तुम्हें ना समझे तो उन्हें समझाना छोड़ दो जरूरी नहीं कि कुट्ता ही वफादार निकले, वक्त आने पर आपका वफादार भी कुट्ता निकल सकता है उरने में बुड़ाई नहीं है, आप भी उर सकते हैं, लेकिन उतना ही जहां से जमिन साब दिखाई देती हो काम्याब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं, और नाकाम्याब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल लेते हैं सच्चाई हमेशा खामोस रहने वाले इंसान के अंदर ही मिलती है, जूट बोलने वाले तो हमेशा सोर मचाते रहते हैं अकेले रहने पर आप इतना दुखी नहीं होंगे, जितना आप गलत इंसान के साथ राने से हो सकते हैं सिक्षा और संसकार जिन्दगी जीने के मुल मंत्र है, सिक्षा कभी जुकने नहीं देगी और संसकार कभी गिरने नहीं देगे कहने को सब्द नहीं, लिखने को भाव नहीं, दर्द तो हो रहा है दोस्त, लेकिन दिखाने को घाव नहीं वक्त के फैसले कभी गलत नहीं होते, बस सावित होने में वक्त लगता है उद के लिए भी सोचा करो दोस्त, क्योंकि हैशियत के इस दोड में खैरियत कोई नहीं पूछता मन को जुकाना भी बहुत जरूरी है, सिर्फ सर जुकाने से भगवान नहीं मिलते वो जिसका तीर चुपके से जिगर के पार होता है, वो कोई गैर क्या, अपना ही रिष्टेदार होता है किसी से अपने दिल की बात, तु कहना ना भूल से, यहाँ खत भी थोड़ी देर में अख़वार होता है यह पैसा भी अजीब चीज है, जिसके पास नहीं है उसकी कोई इज़्जत नहीं है और जिसके पास है उसे किसी की इज़्जत नहीं है कर्म का सब खेल है, यहाँ लोट कर जरूर आएगा, जो आज तुझे रुला रहा है, कल कोई और उसे रुलाएगा जुबान कोबडा के जहर से भी जहरीली होती है जब ये डस्ती है ना तो सिर्फ दिल ही नहीं जिंदगी को भी बेजान कर जाती है कर्म बहुत द्यान से कीजिए क्योंकि ना किसी की दुआ खाली जाती है और ना ही किसी की बद्दुआ समय जब पलटता है तो सब कुछ पलट देता है इसलिए अच्छे समय में घमंड नो कड़े और बुड़े वक्त में सब्र ना छोड़े मन का सांत रहना भाग्य है मन का वस में रहना सौ भाग्य है मन से किसी को याद करना अहो भाग्य है और मन से कोई आपको याद करे ये पड़म सब्र भाग्य है विचार ऐसे रखो कि तुम्हारे विचारों पर भी किसी को विचार करना पड़े मुझे जिन्दगी का इतना तजुरवा तो नहीं पर सुना है सादगी और इमांदारी से अपने ही लोग जीने नहीं देते समय का चक्र बहुत देज चलता है इसलिए नो तो अपने बल का अंकार करे और ना ही अपने धन का जिन्दगी में एक बात जरूर याद रखना कोई हाथ से छीन कर जरूर ले जा सकता है लेकिन नसीब से चीन कर नहीं जुकने का अर्थ ये कदापी नहीं होता आपने सम्मान खो दिया पर कीमती बस्तु को उठाने के लिए जुकना ही पड़ता है प्रभू एवंग बुजुर्गों का आशिरवाद इन में से एक है इनसान दो वजह से फिल्कुल बदल जाता है या तो कोई खास उसकी जिन्दगी में आ जाए या कोई बहुत खास उसकी जिन्दगी से चला जाए नियत साप और मकसद सही हो तो यकीनन किसी ना किसी रूप में इस स्वर भी आपकी मदद करते है यूँ ही नहीं होती जिन्दगी में तब्दिलिया साह मोम को भी रौशन होने के लिए पिघलना पड़ता है जिन्दगी में बेसक हर मौके का फायदा उठाओ मगर किसी के हालात और मजबूरी का नहीं दो हाथ से हम पचास लोगों को नहीं मार सकते हैं पर दो हाथ जोर कर हम करोरों लोगों का दिल जीत सकते हैं